दोस्तों, आज मैं आपको पपीते से करने वाला बहुत ही असरदार वशीकरण बताने जा रही हूँ। आज अपनी ज़िंदगी में आप इस उपाय को अगर करते हैं तो आपकी सभी समस्याओं को दूर करेगा। अगर आप किसी दुश्मन को अपना प्रेमी बनाना चाहते हैं चाहते हैं कि वो आपसे दुश्मनी छोड़ दे, अपने रूठे हुए प्यार को मनाना चाहते हैं चाहते हैं कि आपका जो प्यार जो आपसे दूर चला गया है वो वापस आपकी ज़िंदगी में आ जाए, तो आप इस उपाय को ज़रूर कीजिए। आपको बताते हैं कि इसको करने का तरीका बहुत ही आसान है और इसे अगर आपने कर लिया तो आपका जो प्यार है आपसे पागलों की तरह प्यार करने लगेगा, आपके लिए दीवाना हो जाएगा। वो लड़की जो आपसे बात नहीं करती है वो आपके लिए दीवानी हो जाएगी। तो दोस्तों, बड़ी सावधानी से आपको ये कार्य करना है। आइए बताते हैं आपको क्या करना है। महाशक्तिशाली वशीकरण की विधि ये है कि आपको एक पपीता लेना है, उसे छीलना है। दोस्तों, सावधानी से छीलें। इसका छिलका जो है, इसका जो छिलका है वो आपको बाहर नहीं फेंकना है। अब आपको क्या करना है, पपीते को काट लेना है, उसमें से सारे बीज आपको एक दूसरे पेपर पर निकाल के रख देने हैं। अब इस पपीते को सात टुकड़े में काटना है और उसके बाद आपको 221 बार उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। उसके बाद बीज और छिलके को आपको नदी में बहा देना है और पहले टुकड़े को खुद खाना है। दूसरा टुकड़ा आप उस लड़की या उस महिला को खिला दें जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं और बाकी बचे हुए टुकड़ों को एक एक करके बरगद, नीम, पीपल, आम और सबसे जरूरी इमली के पेड़ के नीचे एक फिट गड्ढा खोदकर उसमें दबा दें और घर आकर नहा लें। और पीछे पलटकर आपको नहीं देखना है। जी हाँ, आप देखेंगे इसका असर कुछ ही घंटों में इसका असर होता है। वो व्यक्ति जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं वो आपके वश में होगा और आपको इसका तुरंत फायदा मिलेगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि मंत्र क्या है तो आप हमारे नंबर पे कॉल लगाएं, हम आपको ये शक्तिशाली मंत्र बताएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए ये उपाय करें तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, क्योंकि गुरुजी आपके लिए ये उपाय जरूर करेंगे और आपकी जो समस्या है उसे दूर करने में मदद करेंगे। तो आप हमारे नंबर पे कॉल कीजिए, आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।
कॉल लगाएं आचार्य योगीनाथ जी को, उनका नंबर है plus nine one nine eight seven double eight three six double zero two. तो दोस्तों, आपकी सभी समस्याओं के समाधान के लिए कांटेक्ट करें आचार्य योगीनाथ जी को।